आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दोस्तों हमारे सामने प्रश्न दिया है कि परवलय का समीकरण निकालें जिसका नाभि ऋण एक दो तथा नियता x ऋण दो वाई ऋण पंद्रह बराबर शून्य है। यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने जो प्रश्न दिया है इसमें हम एक बिंदु P x y माने हैं जो कि कहाँ स्थित है, परवलय पर स्थित है। इसकी नाभि जो है S वो क्या है, ऋण एक दो है। और यहाँ पर नियता एम जेड के लिए समीकरण क्या है, x ऋण दो वाई ऋण पंद्रह बराबर शून्य है। यहाँ पर दोस्तों परवलय के परवलय की परिभाषा से परवलय के परिभाषा से जो हमारे पास नाभि है उससे बिंदु P की दूरी अर्थात PS बराबर होगा P से नियता पर लंबवत दूरी अर्थात P। यहाँ पर क्या है, हमारा जो PM है वह लंबवत है MZ पर। यहाँ से दोस्तों हम बात करें PS की तो P एक बिंदु है, S एक बिंदु है, दो बिंदुओं के मध्य की दूरी हमारे पास क्या हो जाती है, बात करते हैं हम x के नियामक जो है वो आपस में घट जाएंगे, x ऋण ऋण एक तो ऋण ऋण एक धन एक हो जाएगा का वर्ग धन y ऋण दो का वर्ग और करणी में ये P से S तक की दूरी हो गया बराबर PM। PM क्या है, लंबवत दूरी है बिंदु बिंदु P से निया, ये नियामक के समीकरण x ऋण दो वाई ऋण पंद्रह पर। तो यहाँ से दोस्तों हमारे पास क्या हो जाएगा, इसके लिए दूरी हमारे पास क्या हो जाएगा, x ऋण दो वाई ऋण पंद्रह पूरे से बटे करणी में x का गुणांक क्या है, एक है, तो एक का वर्ग धन y का गुणांक ऋण दो है तो ऋण दो का वर्ग, ये पी एम की दूरी हो गई। यहाँ से दोस्तों दोनों पक्षों में हम वर्ग कर सकते हैं, तो यहाँ से हम लिखेंगे वर्ग करने पर वर्ग करने पर वर्ग करने पर हमें क्या मिल जाएगा, x धन एक का वर्ग धन y ऋण दो का वर्ग, चूंकि यहाँ वर्गमूल हट गया, यहाँ से x ऋण दो y को एक साथ ले लेते हैं, ऋण पंद्रह पूरे का वर्ग हमारे पास, और बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर करणी में एक का वर्ग धन ऋण दो का वर्ग है, तो एक धन ऋण दो का वर्ग चार हो गया, चार एक पाँच, तो ये हमारे पास आ जाएगा पाँच। यहाँ से हम देख सकते हैं क्या हो जाएगा, x का वर्ग धन एक का वर्ग का मान एक धन दो एक्स धन y का वर्ग दो का वर्ग क्या हो जाएगा चार ऋण दो गुणित दो गुणित वाई तो दो दूनी चार वाई बराबर यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा एक्स ऋण एक्स ऋण दो वाई का वर्ग, चूँकि इसे हमने एक साथ लिख लिया, धन पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस ऋण दो गुणित पंद्रह, यहाँ से हम लिख लेंगे दो गुणित पंद्रह पंद्रह तीस हो जाएगा, गुणित एक्स ऋण दो वाई बटे हमारे पास क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। यहाँ से हम देख सकते हैं पाँच का गुणा यहाँ करेंगे तो पाँच एक्स का वर्ग धन पाँच दूनी दस एक्स धन पाँच वाई का वर्ग ऋण पाँच चौक बीस बीस वाई। यहाँ पर हमारे पास क्या है, एक धन चार चार एक पाँच हो गया, पाँच गुणित पाँच पाँच पंचे पच्चीस हो जाएगा बराबर। यहाँ से हम लिख सकते हैं एक्स ऋण दो वाई का वर्ग तो यह क्या हो जाएगा, एक्स का वर्ग धन दो वाई का वर्ग करें तो चार वाई का वर्ग हो गया ऋण। यहाँ से हमारे पास दो गुणित एक्स गुणित दो वाई तो दो चार एक्स वाई हो गया हमारे पास। इसके बाद धन दो सौ पच्चीस ऋण तीस एक्स, ऋण ऋण हो जाएगा धन तो तीस गुणित दो कितना हो जाएगा, साठ वाई। ये हमारे पास आया। यहाँ सब हम हल करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पाँच एक्स का वर्ग है, एक्स का वर्ग है, पक्षांतर होगा, ऋण एक्स का वर्ग आ जाएगा, बचेगा चार एक्स का वर्ग। इसी प्रकार यहाँ पे चार एक्स वाई है, ऋण में है तो इस पक्ष में आकर धनात्मक हो जाएगा चार एक्स वाई। यहाँ पर हमारे पास पाँच वाई का वर्ग है, यहाँ चार वाई का वर्ग है, चार वाई का वर्ग यहाँ इस पक्ष में आकर ऋणात्मक हो जाएगा तो ये बच जाएगा, पाँच में से चार गया तो वाई का वर्ग बस बच जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पे हमारे पास दस एक्स है और यहाँ हमारे पास ऋण तीस एक्स है, दस एक्स और ऋण तीस एक्स इस पक्ष में आएगा तो धन तीस एक्स हो जाएगा, तो दस धन तीस चालीस एक्स हो गया। यहाँ पे ऋण बीस वाई है, यहाँ धन साठ वाई है, धन साठ वाई है इस पक्ष में जाएगा, ऋण साठ वाई हो जाएगा तो बीस साठ अस्सी ऋण अस्सी वाई हमारे पास हो जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पे पच्चीस हमारे पास है, यहाँ दो सौ पच्चीस है, इस पक्ष में आके ऋण दो सौ पच्चीस हो जाएगा तो मान क्या आ जाएगा, ऋण दो सौ आ जाएगा, बराबर शून्य हमारे पास आया। तो दोस्तों यहाँ से हम देख सकते हैं हमारा परवलय का समीकरण यहाँ से ज्ञात हुआ, तो हम यहाँ लिखेंगे अतः अतः यह परवलय अतः यह परवलय का समीकरण है। तो उम्मीद है आप लोग क्या सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।